2016 में जब दंगल आई थी ना तब इसने बॉक्स ओपिस पे धामाल मचा दिया था और दंगल ने कलेक्शन के मामले में तो बॉक्स ओपिस पे आग लगा दिया था और ये आग हमारे यहां से ज़्यादा बिदेशों में फैल गया था 2016 के बाद बहुत सारी All Time Blockbuster फिल्में आई लेकिन किसी ने भी दंगल के रिकोर्ड को हिट नहीं किया मतलब किसी ने भी उसके रिकोर्ड को नहीं तोरा वो कैसे आगे इस वीडियो में हम जानते हैं 2016 के बाद बाहुवली 2, KGF Chapter 2, RRR, पठान, जवान ये सभी फिल्में आई जो कि All Time Blockbuster फिल्में हैं और इसमें से जवान अभी भी रनिंग में हैं लेकिन इन सभी फिल्मों में से किसी ने भी दंगल का रिकोर्ड नहीं तोर पाया बस एक रिकोर्ड समझ रहो ना मतलब सारे लेकिन दंगल का जो एक रिकोर्ड थाना वो अभी तक किसी भी फिल्म ने नहीं हिट किया है क्योंकि देखे रिकोर्ड तो कहीं तरह के होते हैं अब देखिए आप सभी को तो इतना पता है कि दंगल फिल्म ने भारत से ज़ादा बिदेशों में कमाई की थी दंगल ने इं इतना बरा है कि बड़ी सी बड़ी फिल्म को हीट नहीं कर पा रही है? ना इसे तोर पारी है 2016 से आज तक ये फिल्म नम्मर वन पर है Worldwide Collection के मामले में दंगल के बाद 2017 में बाहुवली 2 आई और इसने Worldwide Collection 1788.06 करोड का किया था और KGF Chapter 2 ने Worldwide Collection 1215 करोड का किया था RRR ने 1230 करोड का कलेक्शन किया था और अब जवान जो कि अभी रनिंग में है जवान ने अब तक Worldwide Collection 1125.20 करोड का कर लिया है और सिर्फ Overseas Market से जवान ने अब तक 380.34 करोड का कलेक्शन कर लिया है जबकि दंगल ने सिर्फ Overseas Market से 1535.38 करोड का कलेक्शन किया था मतलब कितना बरा डिफरेंस है भाई जितना भाई दंगल ने सिर्फ Overseas Market से कलेक्शन किया है न उतना तो बड़ी बड़ी फिल्मे जो है न वो Worldwide Collection भी नहीं कर पाती है और आज जवान को 37 दिन हो चुके है और आज जवान 4 करोड का कलेक्शन कर सकती है लेकिन ये दंगल के Worldwide Collection रिकोर्ड को नहीं तोर सकती वैसे आपको क्या लगता है कि दंगल के इस रिकोर्ड को कोन तोर सकती है तुकि आगे अभी बड़ी सी बड़ी फिल्म आने वाली है सलार, डंकी, एनिमल क्या इनमें से कोई दंगल का रिकोर्ड तोर सकती है आपको क्या लगता है कॉमेंट सेक्चन में जरूर लिखना और ये दिन सब के बारे में आपका भी कोई रह हो तो साथी वो भी कॉमेंट में जरूर लिखना